स्माम अलेकुम बैचो आज हम तीसरी जमात का अर्दू पढ़ने जा रहे हैं हमारा मोजू हमसाय है बैचो इस सबक का अधा हिसा हम पाढ़ चुके हैं बागी आधा हम आज पढ़ेंगे आप पेज नबर 28 निकालो 28 पेज नबर अप निकालो यहां से हमें पढ़ना है इंजक दिया और दवा खिलाई डाक्टर ने जब असलम की अमी को देखा तो उसने उसको इंजक्शन दिया और दवा खिलाई असलम की अमी की हालत बहतर होने लगी असलम की अमी की हालत ठीक होने लगी वह अब ठीक होने लगी डाक्टर ने कहा बाबी आप गाबराने की कोई बात नहीं भावी, आप गाबराने की कोई जरत नहीं, कोई पैरिशानी नहीं लेकिन, काल आफ हसपतल ओके खुद का चाकाप जुरूर कराएं, लेकिन काल आफ हसपतल ओके खुद का चाकाप कराएं, हाँ ये दावा चार गंटे के बाद फिर लीजी डाक्टर ने कहा असलम की अमी को कहा ये दावा चार गंटे के बाद फिर लेना मैं सुबा आके दुबारा देखूंगा मैं सुबा आके आपको दुबारा चाकप करूंगा असलम ने डाक्टर आंकल का शुखरियादा किया उसकी अमेद आरामारे से सो रही गोत्म में अपकी फीस गोत्म ने डाक्टर साब आपकी फीस डाक्टर ने कहा बाई साथ अगर आप अपने हमसाई के लिए रात की नियन छोड़ कर मेरे गार आ सकते हैं तो मैं भी अकरम का हमसाय हूँ डाक्टर ने कहा अगर आप अपने नियन छोड़ कर अपने हमसाय के लिए मेरे गार आए तो मेरा भी फर्ज बानता है कियोंकि मैं भी तो अकरम का हमसाय ही हूँ बैचो आज के लिए इतना काफी है इससे आगे हम काल पाड़ींगे